कहते हैं prevention is better than cure यानी बचाव उपचार से बहतर है मेरा इशारा यहाँ कोरोना वाइरस की तरफ है जिसको दुनिया में दहशत मचाते तीन महीने होने वाले हैं और अभी तक कोई vaccination या antidote नहीं मिल पाया है यह जान लिवा वाइरस अब भारत में भी अपना कहर फैला रहा है दिन भर दिन अलग-अलग राजियों में नए मामले सामने आ रहे हैं क्योंकि कोरोना वाइरस का अभी तक कोई उपचार नहीं मिला इसलिए इस बिमारी से लड़ने के लिए दो ही हत्यार है जानकारी और ब के सपोर्ट के विना इस तरह की अवेर्नेस वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं है बात करते हैं भारत में बढ़ रहे केसिस को लेकर इस समय दुनिया भर में लगबग सवा लाख लोग इस वाइरस की चपेट में हैं और चार हजार से जादा मौते हो चुकी है चीन से करना नहीं है पर हमें अपने राज्यों और अपने आसपास के बारे में जागरुक रहना जरूरी है और साथ ही आसपास वालों को जागरुक करना भी अगर कोई जानकारी आपको है तो उस जानकारी को अपने सगे संबंदियों के साथ भी शेयर करें पर खबर वही शेयर कर तो इसका जवाब है नहीं। कोरोना के कुछ खास लक्षण होते हैं, पर ऐसा जरूर है कि 80% अप दे टाइम कोरोना वाइरस पेशेंट को वही सिम्टम्स होते हैं, जो एक नॉर्मल फ्लू वाले पेशेंट को होते हैं। अब देखते हैं कि इस वाइरस के लक्षण है क्या। इन सिम्टम्स का आप ध्यान रखे, पैनिक नहीं करना है, जागरुक और अवेर रहने की जरूरत है। सब इसी कोशिश में है कि जल्दी से यह महमारी खतम हो जाए, तो आखिर कोरोना का खत्रा कब तक खतम होगा। आम तोर पर बागी के वाइरसे 35 डिग्री से उपर मर जाते हैं। भारत में सरदी का मौसम जा रहा है पर अभी तापमान उतना बढ़ने में टाइम है। तो कोरोना का वाइरस कितने तापमान पर जिन्दा रहता है यह अधिकारित तौर पर किसी को नहीं मालूम। तो तेज गर्मी में यह मर जाएगा, इसकी पुष्टी गर्मिया आने पर ही हो पाएंगी। एक बात और समझे कि कोरोना वाइरस की रिसर्च अभी शुरुवाती दौर में ही है। अब बात करते है कि किस उम्र के लोगों को इस वाइरस से सबसे अधिक खत्रा है। देखिए किसे भी रोग का असर उन लोगों पर जाधा पड़ता है जिनके शरीर की प्रती रोधक शम्ता यानि की इम्यूनिटी कम है। ऐसे में अभी तक उपलब्द आंकडों के अनुसार ये बिमारी 50 साल से अधिक उम्र के मरीजों के लिए जाधा घातक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि 50 से कम उम्रवालों को ये वायरस संक्रमित नहीं करेगा। केरला में कल ही 3 साल की बच्ची कोरोना वायरस बॉस्टेफ पाई गई है। अब सबसे एहम सवाल क्या संक्रमित होते ही मौत निश्चित है। कोरोना वायरस को लेकर ऐसे कन्फ्यूजन की सबसे बड़ी वजा है अधूरी जानकारी। जितने लोग पीडित होते हैं उन में से अधिक ठीक हो रहे हैं। मरने वालों की संक्या संक्रमन का लगभग 2% ही है। लेकिन इस बात पर गौर करने की जरूरत है कि ये फैलता बहुत जल्दी है। एक लाग से जादा लोग इससे संक्रमित हो चुके हैं और ये 115 देशों तक फैल चुका है। जरूरत है कि बस हम इसको टाइम रहते डिटेक्ट कर ले और टाइम पर इलाज हो जाए। तब ही कहा जा रहा है अवेर रहना ही इसके लिए सबसे बड़ी रोग थाम है। दोस्तों जल्द ही मैं अपने चानल का नाम चेंज कर रही हूं। नया चानल नहीं बस नया नाम। तो प्लीज अपना सपोर्ट बनाए रखे। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो वेट किस चीज किये जल्दी से कर लीजे। तो चलो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में।